मैं Santosh Sharma नास्तिक हूँ। मेरे नज़र में ईश्वर, Allah, God का वास्तव में कोई अस्तित्व नहीं है। ईश्वर, Allah, God या भगवान एक कल्पना है, अंधविश्वास है, अफवाह है। और मैं आज अंधविश्वास, अफवाह या कल्पना से मुक्त होकर एक नास्तिक बन गया हूँ। मैं नास्तिक हूँ यह सुनने के बाद मेरे आस पड़ोस के लोग, मेरे ऑफिस के लोग तक ये सवाल करते हैं कि तुम नास्तिक कैसे बन गए? ईश्वर है, Allah है, भगवान है और वो हमारी बात सुनता है। ईश्वर, Allah, God की मर्जी से सब कुछ होता है। यानी आप जो नास्तिक बने हैं इसके पीछे ईश्वर, Allah, God की मर्जी है। ईश्वर चाहा है इसलिए आप नास्तिक बन गए हैं। जिस दिन ईश्वर चाहेंगे, Allah चाहेंगे, God चाहेंगे, फिर आप नास्तिक से astik बन जाएंगे, भगवान विश्वासी बन जाएंगे। इस तरह की मज़ेदार बातें सुनकर मुझे हंसी भी आती है। जो लोग ये कहते हैं कि आप भी ईश्वर की मर्जी से आज नास्तिक बन गए हैं, ईश्वर की मर्जी होगी तो आप फिर astik बन जाएंगे, ईश्वर विश्वासी बन जाएंगे। मुझे ऐसे लोगों की बातों से, ऐसे तर्क से हंसी आती है, क्योंकि जब मैं यह पूछता हूँ कि ईश्वर की मर्जी क्या होती है, ईश्वर की मर्जी से ही यदि सब कुछ होता है, अगर ईश्वर की मर्जी से ही मैं नास्तिक बना हूँ तो क्यों मैं ईश्वर के खिलाफ ही मोर्चा खोल कर रखा हूँ? क्यों आज मैं जन जन ये लोगों को बताना शुरू कर दिया हूँ ईश्वर, Allah, God अंधविश्वास है, अफवाह है, कल्पना है। ईश्वर, Allah, God को हम इंसानों ने बनाया है। अगर ईश्वर होता, ईश्वर की मर्जी से हम नास्तिक बने हैं तो क्यों हमारे मुंह से भगवान का नाम सुबह शाम नहीं ले रहे हैं? अगर ईश्वर की मर्जी से हम जैसे नास्तिक बन गए हैं तो क्यों हमें आपका ईश्वर मुझे मंदिर ले जा रहा है? आपका ईश्वर क्यों मुझे उनके सामने हाथ जोड़कर खड़ा करने के लिए मजबूर कर रहा है? क्यों हम जैसे नास्तिकों को धर्म स्थल मंदिर में जाके पूजा अर्चना करने के लिए बाध्य नहीं कर रहे? अगर ईश्वर की मर्जी से ही मैं नास्तिक बना हूँ तो क्यों मुझ जैसे नास्तिक अपने लेखनी में, अपने वक्तव्य में, अपने यूट्यूब चैनल में यह बार बार कह रहा है ईश्वर, Allah, God अंधविश्वास है, अंधविश्वास से बाहर आइए, ईश्वर, Allah, God कल्पना है, कल्पना से बाहर आइए।
Ishwar, Allah, God का वास्तव में कोई अस्तित्व नहीं है। यह एक अंधविश्वास है। अंधविश्वास से बाहर आइए और नास्तिक बनिए। जो लोग मुझे ये कहते हैं कि ईश्वर की मर्जी से आप नास्तिक बने हैं, ईश्वर की मर्जी से ही सब कुछ होता है, तो उन्हें मैं एक सीधा साधा सवाल करता हूँ। अगर ईश्वर की मर्जी से ही सब कुछ होता है तो क्यों आप मेहनत मजदूरी करते हैं? ईश्वर की मर्जी होगी तो आपको थाली में रोटी मिल जाएगी। ईश्वर की मर्जी होगी तो आपका बैंक में पैसा अपने आप चले आएगा। ईश्वर की मर्जी होगी तो आप जब बीमार पड़ेंगे तो अपने आप स्वस्थ हो जाएंगे। आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है, आपको दवा लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके शरीर में कोई बड़ा सा बीमारी है, उसे ऑपरेशन करके ठीक करना है तो वो भी आप निश्चिंत रहिए। अगर ईश्वर की मर्जी से आपके शरीर में कोई बड़ा बीमारी हुआ है तो वो बीमारी भी ईश्वर की मर्जी से ठीक हो जाएगा। उसको क्यों आप ऑपरेशन करवा के ठीक करना चाहते हैं? आपको अगर कैंसर हुआ है तो आपको केमोथेरेपी नहीं लेना है, कैंसर का ट्रीटमेंट नहीं करवाना है। आप ईश्वर का नाम लेते रहिए सुबह शाम, आपका कैंसर ठीक हो जाएगा। लेकिन वास्तव में क्या देखते हैं, जो लोग कहते हैं कि ईश्वर की मर्जी से सब कुछ होता है, ईश्वर की मर्जी से आप नास्तिक बने हैं, वो व्यक्ति ही जब बीमार पड़ता है तो दौड़े दौड़े भागे भागे अस्पताल जाते हैं, डॉक्टर का तलाश करते हैं, दवा लेते हैं। सीधे शब्द में आप जो लोग दावा करते हैं ईश्वर की मर्जी से सब कुछ होता है, आप भी ईश्वर की मर्जी पे कुछ विश्वास नहीं करते हैं। आपको भी यह पता चलता है कि ईश्वर की मर्जी से कुछ नहीं होता है, हम इंसान की मर्जी से ही सब कुछ होता है। अगर हम बीमार पड़ते हैं तो हम इंसान ही इसका इलाज करते हैं। अगर किसी के शरीर में कोई बड़ा सा बीमारी है तो हम इंसान ही उसे डॉक्टर बनकर ऑपरेशन करते हैं। हम इंसान ही एक शिक्षक बन के अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, शिक्षित करते हैं। हम इंसान ही साइंटिस्ट बन के दुनिया को बदलते हैं, इंसान की सुविधा के लिए नए नए आविष्कार करते हैं। जिस तरह से आज स्मार्ट मोबाइल बनाए हैं, यूट्यूब बनाए हैं, गूगल बनाए हैं, और इसकी मदद से हम अपने सुविधा के अनुसार काम करते हैं। हम इंसान ही अपनी सुविधा के अनुसार कंप्यूटर बनाए हैं, लैपटॉप बनाए हैं, जिसके माध्यम से हम अपने काम को तेजी से कर पा रहे, आसानी से कर पा रहे। हम इंसान अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए, बीमार से मुक्त रखने के लिए दवा का आविष्कार किए हैं, नए नए ऑपरेशन के तरीके आविष्कार किए हैं।
जब भी लोग बीमार पड़ते हैं तो विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान उसे स्वस्थ करने के लिए नए नए तरीके का इस्तेमाल करते हैं और लोग स्वस्थ होकर आ भी जाते हैं। आप देखिए, जब कोरोना महामारी फैला तो लॉकडाउन बुलाया गया। अगर आप ईश्वर की मर्जी की बात करेंगे तो हम आपसे सवाल करेंगे, जब कोरोना महामारी आया तो सरकार ने इस महामारी, इस कोरोना वायरस को रोकने के लिए लॉकडाउन बुलाया। मंदिर, Masjid, Charch का दरवाज़ा बंद कर दिया गया। धर्म स्थलों में जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। आपको सरकार ने कोरोना नियमों का पालन करने के लिए कहा गया। आपको कोरोना महामारी, कोरोना वायरस से बचने के लिए मास्क पहनने के लिए सलाह दी गई। आपको वैक्सीन लेने के लिए सरकार ने अपील की। जगह जगह स्वास्थ्य शिविर लगाए गए, अस्पतालों में, स्वास्थ्य शिविरों में, स्वास्थ्य केंद्रों में वैक्सीन दी गई। उस वक्त आप लोग कहाँ थे जो ये दावा करते हैं कि ईश्वर की मर्जी से सब कुछ होता है? अगर ईश्वर की मर्जी से सब कुछ होता है तो आपको मान लेना पड़ेगा कि महामारी, ये कोरोना महामारी भी ईश्वर की मर्जी से हुआ है और ईश्वर की मर्जी से खत्म हो जाएगा। अगर आप ईश्वर की मर्जी से बात करते हैं तो आपको लॉकडाउन पालन नहीं करना चाहिए था, ना आपको वैक्सीन लेनी चाहिए थी। आपको मंदिर, Masjid, Charch में जाना चाहिए था। जो दरवाज़ा सरकार ने लॉकडाउन करके बंद कर दिया था उसे खोल देना चाहिए था। अगर आप धर्मगुरु है, ईश्वर के ठेकेदार है, मौलवी, पादरी, पुजारी या धर्म के गुरु हैं तो आपको भगवान का नाम लेना चाहिए था। आपको सरकार से बोलना चाहिए था कि आपको लॉकडाउन नहीं बुलाना है, वैक्सीन नहीं लानी है, हम भगवान के मदद से महामारी को ख़त्म कर देंगे, कोरोना को ख़त्म कर देंगे। लेकिन हमने क्या देखा, ना कोई धर्मगुरु, ना धर्म के ठेकेदार, ना ईश्वर के रूपी अवतार रूपी कोई पाखंडी आकर ये कहा कि हम भगवान के ठेकेदार हैं, भगवान के अवतार हैं, Allah के अवतार हैं, God के अवतार हैं, हम भगवान को बुलाकर आपके महामारी को खत्म कर देंगे, कोरोना महामारी को खत्म कर देंगे, आपको वैक्सीन लाना नहीं है, लॉकडाउन नहीं करना है। लेकिन जो astik हैं, जो ईश्वर विश्वासी हैं, वे भी सरकार के नियमों को पालन किया। वे भी बंद दरवाजे में आ गए लॉकडाउन के दौरान, ना मंदिर गए, ना Charch गए, ना कहीं किसी भगवान के द्वार गए। उस समय ना कोई पादरी, ना कोई पुजारी, ना कोई मौलवी, ना कोई धर्म के ठेकेदार, ना भगवान के ठेकेदार या एजेंट ये आके कहा कि हम हैं, हम आपको बचाएंगे।
उल्टा हमने क्या देखा, जो लोग ईश्वर विश्वास करते हैं, जो Allah विश्वास करते हैं, जो God विश्वास करते हैं, वे भी लॉकडाउन को पालन किया, सरकार के नियमों का पालन किया और वैक्सीन लिया इस कोरोना महामारी से बचने के लिए। इससे साबित होता है कि आप सिर्फ मुंह से कहते हैं कि ईश्वर की मर्जी से सब कुछ होता है, लेकिन वास्तव में ईश्वर की मर्जी कुछ नहीं होता है, क्योंकि वास्तव में ईश्वर Allah God नहीं है तो उसकी मर्जी भी नहीं है। हम इंसानों ने अपनी ज़रूरत के लिए, हम इंसानों ने अपने काम के लिए एक समय ईश्वर Allah God का कल्पना किया था, ईश्वर Allah God का अंधविश्वास फैलाया गया था। लेकिन आज ज्ञान विज्ञान तर्क ने ये साबित कर दिया है, आज ईश्वर नामक कल्पना अंधविश्वास की जरूरत नहीं है। आज ज्ञान की जरूरत है, विज्ञान की जरूरत है, चिकित्सा विज्ञान की जरूरत है, शिक्षा की जरूरत है। एक शिक्षा ज्ञान विज्ञान ही इंसान को स्वस्थ रख सकता है, उन्नत कर सकता है समाज को, देश को, घर परिवार को। कोई अंधविश्वास, कोई ईश्वर Allah नामक कल्पना हमें कुछ नहीं दे सकता है। इसीलिए ईश्वर की मर्जी से कुछ नहीं होता है। ईश्वर की मर्जी से ना हम astik बनते हैं, ना ईश्वर की मर्जी से हम astik बनते हैं। हम अपने ज्ञान विज्ञान के आधार पे astik नास्तिक बनते हैं। अगर कोई astik बना हुआ है तो उसके पास ज्ञान का अभाव है, अगर कोई नास्तिक बना है तो उसके पास ज्ञान है, वो अपने ज्ञान से पता लगा लिया है ईश्वर Allah God अफवाह है। अगर आप astik हैं, ईश्वर विश्वासी है, तो आप ज्ञान विज्ञान को बारीकी से पढ़ना शुरू करिए, जानना शुरू करिए, धर्म ग्रंथों को सही तरह से पढ़िए और देखिए वाकई में कहीं कहीं कोई ईश्वर है या नहीं। आप खुद देख पाएंगे ईश्वर Allah God का वास्तव में अस्तित्व है या नहीं। इसलिए ईश्वर की मर्जी से आप नास्तिक बने हैं, इस भूल भुलैये मत रहिए और इस तरह की बातों को मत फैलाइए। हम नास्तिक बने हैं अपने ज्ञान के आधार पे, शिक्षा के आधार पे, तर्क के आधार पे, युक्ति के आधार पे, किसी Allah, भगवान या God नामक अंधविश्वास के मर्जी से नहीं बने हैं। इसलिए आपसे अपील है, आपसे गुजारिश है, आप यह भ्रम मत फैलाइए, अफवाह मत फैलाइए कि ईश्वर की मर्जी से आप नास्तिक बने हैं। मैं नास्तिक हूँ अपने ज्ञान के आधार पे, युक्ति के आधार पे, तर्क के आधार पे।